हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Apna Seva Kendra Csc channel में। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग सब अच्छे होंगे। तो इंटरनेट से आप ये आधार कार्ड डाउनलोड करते हैं तो उसका सही साइज क्रॉप करके उसको एक कार्ड के रूप में प्रिंट कैसे करना है आज उसको बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा तो ही आपको पूरा पता चलेगा कि कार्ड का साइज कितना देना रहता है और किस प्रकार से हम लोग उसको करेंगे, आज इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो जैसे कि हम लोग ये आधार कार्ड है यहाँ पे डाउनलोड कर चुके हैं। डाउनलोड करने के बाद इस प्रकार से मैं उसको ओपन कर चुका हूँ। इस प्रकार से उनका रहता है। यहाँ पे फोटो का रेजुलेशन कम है, उसका कॉन्ट्रास्ट कम है और पूरा लिखावट का कम है, उसको हाई करेंगे और सही एक कार्ड हमें प्रिंट करते हैं उसका साइज करके हम लोग इसको प्रिंट करेंगे। आपको एक मिनट लगेगा इसको करने में, तो मैं बताऊंगा तो अभी ज़्यादा लगेगा, उसके बाद बताऊंगा एक मिनट में कैसे करना है। तो जैसे कि इसको मैंने इस प्रकार से दे दिया हूँ। अब इसको मैं यहाँ पे शॉर्टकट की का उपयोग नहीं करूंगा, उसके बाद हमें जब बन जाएगा उसके बाद फास्ट तरीके में शॉर्टकट की के माध्यम से बताऊंगा। तो जूम करके पहले दिखाता हूं, देख सकते हैं इस प्रकार से। पर्सनल डिटेल को मैं हाइड कर चुका हूं यहाँ पे सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसको देना है, क्या करना है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं इस प्रकार से। उसके बाद जितना पेज को हम लोग को निकालना है उसको मैं यहाँ पे सिलेक्शन कर लेता हूँ अपने क्रॉप टूल से, ठीक है ना। तो हम लोग को इतना पेज का हम लोग को काम है तो मैं इसको क्रॉप करके यहाँ पे राइट निशान को ओके कर देता हूँ। इस प्रकार से हम लोग का हो गया। अब यहाँ पे क्या करता हूँ, हम लोग का फोटो का जो है कॉन्ट्रास्ट कम दिखाई दे रहा है तो पहले यहाँ पे मैं जूम कर लेता हूँ। तो जो पहले आधार कार्ड बना रहे थे तो फोटो का क्वालिटी जो है बहुत ही कम आ रहा था, ठीक है ना। अब बनवाएंगे तो आप जैसे हमें सब श्रृंगार पतार करके जाएंगे उस प्रकार से आपका फोटो आएगा। लाइव फोटो तो लिया ही जाता है। इस प्रकार से मैं फोटो को सिलेक्शन कर लेता हूँ और इसका कॉन्ट्रास्ट वगैरह दे देता हूँ। इमेज में आ जाएंगे, एडजस्टमेंट में आएंगे, उसके बाद यहाँ पे आएंगे ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट में आ जाएगा। हल्का ब्राइटनेस बढ़ा देना, हल्का यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट भी बढ़ा देना। हम लोग का फोटो इस प्रकार से आ गया। अब बाहरी हिस्सा को, इसके विपरीत हिस्सा को हम लोग का कॉन्ट्रास्ट और जो लिखावट है उसको बढ़ाना है। उसके लिए क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे सिलेक्शन में आएंगे और इन्वर्स में आ जाएंगे। तो फोटो को छोड़ के विपरीत हिस्सा अभी हम लोग जो काम करेंगे उसमें आएगा। फिर आएंगे यहाँ पे इमेज में, एडजस्टमेंट में, लेवल में आएंगे और लेवल में आने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है तो हम लोग सेकेंड ऑप्शन में यहाँ पे काम करेंगे। सेकेंड ऑप्शन में हम लोग को टाइप करना होगा, यहाँ पे टाइप कर देंगे सिंपली, सबको यहाँ पे मिटा लेते हैं। पॉइंट पचास हम लोग यहाँ पे टाइप कर देंगे और देख सकते हैं हम लोग का आधार कार्ड में इसका जो निखार आ गया, जो कलर आ गया और जो भी लिखावट है वो बढ़िया से आ गया, ठीक है। अब इसमें जो सिलेक्शन किए हैं उसको हटाना है तो फिर सिलेक्शन में आएंगे, डीसेलेक्ट को क्लिक करेंगे, पूरा यहाँ पे हट गया। अब हम लोग को ए फोर पेज में ही प्रिंट करना है। आप दूसरा पेज में भी यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं, मैं ए फोर पेज में ही लेता हूँ। प्रिंट करते समय एकदम कोना में हम लोग करेंगे, साइड में करते हैं बहुत लोग, इससे लगता है कि उनका जो प्रिंट कर रहे हैं वे कट जाएगा, तो नहीं कटेगा, कुछ सेटिंग रहता है उसको आप छोड़ देते हैं, इसी वजह से कट जाता है। तो उसको मैं बताऊंगा, वीडियो पे कंटिन्यू लगे रहिए, ठीक है। तो चलिए अब इस प्रकार से हो गया। अब यहाँ पे मैं कंट्रोल एन कर दूंगा, तो नहीं करता हूँ एंड्रॉइड एन। यहाँ पे फाइल में आके यहाँ पे नया पेज यहाँ से ले लेंगे, ठीक है, यहाँ से ले लेंगे। ए फोर साइज है, यहाँ से रेजुलेशन थ्री थ्री हंड्रेड करेंगे, तीन सौ करेंगे, ताकि जो है ना रेजुलेशन का मतलब होता है जो आप हमें इस यहाँ दिखा रहे हैं वो रेजुलेशन कम कर दूंगा तो वह कम हमें दिखाई देने लगेगा, फोटो का वो डाउन हो जाएगा, लिखा हुआ डाउन हो जाएगा। तो तीन सौ ही मिनिमम रहता है। ओके कर देंगे तो इस प्रकार से हम लोग का ए फोर साइज आ गया। अब इसको क्या करूँगा, यहाँ पे सिलेक्शन टूल में आ जाऊंगा और यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा जितना को हम लोग को यहाँ पे निकालना है, ठीक है। इस प्रकार से मैं सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे माउस टूल में आके इसको सेलेक्ट करके यहाँ ले लाया, ठीक है ना। यहाँ पे लाने के बाद इसका जो अब है कितना है इसका है क्या रखना चाहिए साइज है, उसको मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे एडिट का ऑप्शन में आना है, तो यहाँ पे फ्री है यहाँ पे ट्रांसफॉर्म दिखा है, उसको हमें क्लिक करना है। उसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएंगे विथ में। विथ हम लोग को कितना देना है, एट पॉइंट फाइव सी एम होना चाहिए, और हाई कितना होना चाहिए यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव यहाँ पे होना चाहिए। उसके बाद ये यस के निशान में क्लिक कर देना है। अब इसमें क्या करता हूँ, बगल में साइड में यहाँ पे हम लोग को क्या लगाना है, बॉर्डर लगाना है। तो बॉर्डर के लिए क्या करता हूँ, एडिट ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पे स्ट्रोक में जाना है और यहाँ पे कितना रहेगा, एक रहेगा, और यहाँ पे कलर में ब्लैक रहेगा। उसके बाद ओके कर देना है। ओके करेंगे तो इस प्रकार से हम लोग आ गए। पहले भी था, उस पहले वाला में ही था, उसी को हमने क्रॉप करके लाए थे तो वाला भी यहाँ पे निशान था, ठीक है। इस प्रकार से आ गया। अब हम लोग इसको इस कोने में लगा देंगे। अब सेकेंड वाला भाग को ले लेते हैं। सेकेंड वाला को इस प्रकार से आएंगे और यहाँ से हम लोग इसको सेकेंड वाला को ले लेते हैं। सेकेंड वाला को भी यहाँ पे हम लोग को सिलेक्शन कर लेना है इस प्रकार से। अब इसको भी हम लोग क्या करेंगे, माउस से पकड़ के मूव कर देंगे यहाँ पे इस प्रकार से। अब इसको भी हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे हम लोग इसका साइज को देख लेते हैं। साइज देखने के लिए एडिट ऑप्शन में आना है, फ्री फॉर्म में आ जाना है यहाँ पे, और यहाँ पे हमें कितना दे देना है, विथ को दे देना है आठ पॉइंट फाइव सी एम, और यहाँ पे हाई को दे देना है फाइव पॉइंट फाइव सी एम, और यस कर देना है। ये सही हो गया। अब इसको बॉर्डर दे देते हैं स्ट्रोक में आके, उसके बाद एक लेवल इस प्रकार से दे दिए। तो काफ़ी समय लग गया इसको हमें करने में। तो अभी मैं आपको तुरंत बताऊंगा एक मिनट में किस प्रकार से कर सकते हैं। अब इसको मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से दिखाई दे रहा है। तो सिंपली देख सकते हैं इस प्रकार से ये दिखाई दे रहा है, इसका लेवल उवल सब हमें सही है, ठीक है ना। इसको आप हमें कर सकते हैं। और ये एक लेमुलेशन का जो पेज आता है उसका परफेक्ट साइज ही है। अब इसको मैं क्या करता हूँ, आपको प्रिंट कैसे करना है उसके बारे में बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, इस फाइल वाला ऑप्शन में आना है और यहाँ पे प्रिंट विथ प्रीव्यू में आएगा। यहाँ पे आइएगा तो आपको दिखाई देगा हम लोग का पेज भी दिखाई दे रहा है कि इतना हम लोग का पेज है और इसके अंदर से हम लोग का प्रिंट होगा। उसके लिए स्केल टू यहाँ पे मीडिया पे हम लोग को क्लिक कर देंगे। देख सकते हैं अंदर वाला यहाँ पे कुछ भी आपका नहीं कटेगा, आपका परफेक्ट साइज में एक भी नहीं कटेगा, पेपर भी आपका खराब नहीं होगा, जितना पेज का रहेगा उतना को आप काट सकते हैं। और यहाँ पे इस प्रकार से हम लोग को करना था। अब हमें जो भी प्रिंटर आपका है यहाँ पे प्रिंटिंग में दबा देंगे और जो प्रिंटर है उस प्रिंटर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। प्रॉपर्टीज में जाएंगे तो हम लोग का जो एल आठ सौ पाँच है यहाँ पे ए फोर सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पे पेपर में आएंगे तो यहाँ पे यहाँ पे एप्सॉन प्रीमियम को सेलेक्ट कर देंगे, यहाँ पे हाई कर देंगे। अब ओके करके यहाँ पे हम लोग प्रिंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इसको करना था, ठीक है। अब इसको मैं तुरंत करके बताता हूँ। तो सबसे पहले इसको डिलीट कर लेता हूँ। डिलीट करने के बाद यहाँ पे हम लोग इसको बैक कर लेते हैं। बैक का यहाँ पे सिलेक्शन खत्म हो गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे बैक करने के लिए कंट्रोल जेड अल्ट दबाएंगे, कंट्रोल अल्ट जेड दबाएंगे तो इस प्रकार से ये बैक होने लगा है, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग का यहाँ पे बैक हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब मैं शॉर्टकट तरीके से आपको तुरंत बताता हूँ। सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, इसको सिलेक्शन करना है क्रॉप टूल से, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे सिलेक्शन कर लेता हूँ, इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। कंट्रोल प्लस से दबाऊंगा तो यहाँ पे जूम हो जाएगा। अब इस प्रकार से इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, इंटर कर दूंगा तो इस प्रकार से हम लोग का सेलेक्ट हो गया। अब इसको फोटो को ले लेता हूँ, यहाँ पे सिलेक्शन कर देता हूँ। फोटो को इस प्रकार से हम लोग सेलेक्ट कर दिए। अब इसको क्या करता हूँ, ये इमेज में आ जाता हूँ, यहाँ पे एडजस्टमेंट में आ जाऊँगा, उस मतलब उसके बाद यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट में आ जाना है, हल्का कॉन्ट्रास्ट बढ़ा देना हल्का यहाँ पे, और ब्राइटनेस को बढ़ा देना, ओके कर देंगे। अब यहाँ पे मैं करता हूँ सिलेक्शन में आ जाऊँगा, यहाँ पे विपरीत को हम लोग को सेलेक्ट कर देना है, फोटो को छोड़ के बाद बाकी सब हिस्सा यहाँ पे, और उसका क्वालिटी जो बढ़ जाएगा। यहाँ पे इमेज में आना है, एडजस्टमेंट में, लेवल में, उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, सेकंड वाला में पॉइंट पचास यहाँ पे दे देंगे और ओके कर देंगे। तो इस प्रकार से हम लोग का यहाँ पे आ गया। कंट्रोल एन दबा देंगे, उसके बाद ए फोर साइज सिलेक्शन कर लेंगे। अब इसको क्या करता हूँ मैं, यहाँ मूव कर देता हूँ, इस दोनों को एक एक करके मूव कर लेते हैं सिलेक्शन करके, ठीक है ना। तो जितना हम लोग को सिलेक्ट करना है उसका इसको इस प्रकार से, अब इसको क्या करता हूँ मैं मूव टूल से इस प्रकार से सिलेक्शन करके यहाँ ले लाता हूँ। और उसके बाद इसको मैंने क्या करते हैं, इसको पूरा हमें क्या करूँगा, यहाँ पे सिलेक्शन कर दूंगा इस प्रकार से, स्ट्रोक में आगे इस प्रकार से हो गया। अब इसका क्या करूँगा, फिर यहाँ पे एडिट में आऊँगा, फिर यहाँ पे फ्री फॉर्म में आ जाऊँगा और यहाँ पे कितना देना है, एट पॉइंट फाइव देना है, एट पॉइंट फाइव सी एम, और उसके बाद ओके कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे फिर यहाँ पे ले लाना है, और एक ऑप्शन और बचा था यहाँ पे, सिंपली यहाँ पे आएंगे और एट पॉइंट फाइव दे दिए, और यहाँ पे फाइव पॉइंट एट आता है सी एम हाइट में, ठीक है ना, फाइव पॉइंट फाइव आता है। अब यस करेंगे तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर भी हो गया। अब सेकेंड को भी ले लाते हैं, फिर यहाँ पे सेकंड वाला को भी इस प्रकार से क्रॉप कर देंगे, उसके बाद मूव करके इसको भी यहाँ पे ले लाएंगे। तो सिंपली इस प्रकार से हम लोग को हो जा रहा है। यहाँ पे फिर आने के एडिट ऑप्शन में, फिर यहाँ पे फ्री फॉर्मेट में आ जाना है और यहाँ पे फिर इसका साइज दे देना है eight point five, eight point five, और उसके बाद यहाँ पे फिर दे देना है हम लोग को हाई फाइव पॉइंट फाइव। तो इस प्रकार से हो गया। अब इसको यस कर देंगे इस प्रकार से। अब इसको स्ट्रोक दे देते हैं, तो इस प्रकार से हम लोग का स्ट्रोक हो गया। अब ये इस प्रकार से हम लोग का हो गया। तो सिंपली इसी प्रकार से हम लोग को भी करना था। कंट्रोल प्लस कर देंगे तो यह जूम हो जाएगा और देख सकते हैं इस प्रकार से यह रेडी हो गया सिंपली, ठीक है ना। तो ये थोड़ा इधर चल गया है, इसको इस प्रकार से कर लेना है। ये हो गया सही तरीका। तो अब इसको हम लोग प्रिंट कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से आपको भी करना था, आप भी कर लीजिएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना आपकी क्या राय है। तो इसी प्रकार के इन्फॉर्मेशन वीडियोस हमारे चैनल में आते रहते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में इसी दमदार टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी।